Hello everyone, how are you all? कैसे हैं आप सब? आज के इस लेक्चर में मैं एक प्रश्न का उत्तर देना चाहता हूं। किसी मित्र ने पूछा है कि सर MLC क्या होता है, कैसे बनवाई जाती है, क्या इसका उपयोग है, इसके बारे में कुछ बताइए। तो MLC जो है इसका फुल फॉर्म है मेडिको लीगल केस। ध्यान से समझिएगा, खासकर जब कभी मामला लड़ाई झगड़े से संबंधित हो तो इसका महत्व बढ़ जाता है। किसी भी केस को जीतने का आधार है MLC, या हम इसे कहें एविडेंस या पुख्ता सबूत है लड़ाई झगड़े का या रेप से संबंधित मामलों का या शरीर के विरुद्ध किसी अपराध का। तो MLC जो है उसकी नींव है। MLC के आधार पर ही किसी भी केस में धाराएं जोड़ी जाती हैं और यही केस जीतने का सबसे बड़ा आधार भी बनता है। ये साधारण मेडिकल से अलग होता है और सिर्फ तभी बनता है जब किसी व्यक्ति को कोर्ट में केस करना हो या कोर्ट में सबूत पेश करना हो। जितना मजबूत MLC बना होगा उतना ही मजबूत केस बनेगा। MLC साधारण मेडिकल से कैसे अलग है मैं आपको समझाऊं तो जब किसी को कोई बीमारी हो या चोट लगी हो तो व्यक्ति डॉक्टर के पास जाता है और डॉक्टर उसको प्रिस्क्रिप्शन लिख करके लेटर हेड में देता है। साथ ही डॉक्टर ये भी लिखता है कि कौन सी बीमारी या कौन सी परेशानी या कौन सी चोट है। तो जब कभी कोई व्यक्ति, अ, अ, लड़ाई झगड़े से संबंधित कोई चोट किसी को लगी हो किसी व्यक्ति को और वो कोर्ट में केस करने जाता है, ऐसी हालत में उसको MLC बनवानी होती है, जिसे मेडिको लीगल केसेस कहा जाता है। मैंने बताया ये काफ़ी डिटेल में बनती है। इसमें शरीर के सभी हिस्सों का, अ, फोटो लिया जाता है और चोट की डिटेल भी लिखी जाती है। फोटो के द्वारा उस चोट को मार्क भी किया जाता है। MLC में कई प्रकार की चोट के बारे में, अ, प्रावधान होता है, जैसे चोट का आधार क्या है और चोट कितनी गहरी है, इसके आधार पर मामला कमज़ोर या मजबूत बनता है। जैसे मैं बताऊं कि चोट को साधारणतः MLC में तीन प्रकार से दर्शाया जाता है। एक होता है साधारण चोट, सिंपल हर्ट, एक होता है ग्रीवियस हर्ट, गंभीर चोट, गंभीर उपहति, और एक होता है डेंजर, खतरनाक। डेंजर का मतलब होता है which is danger for life, जिससे व्यक्ति की मृत्यु भी हो जाए। अगर किसी को साधारण चोट लगी हो, मेडिकल जो मेडिको लीगल केस है, डॉक्टर ने जो लिख कर दिया है, अगर उसमें लिखा है कि साधारण चोट है तो सेक्शन 323 आईपीसी लगाई जाती है। अगर कोई हड्डी टूट जाए, कान का जो है सुन, सुनने की क्षमता पूरी तरह से ख़त्म हो जाए, आंख फूट जाए या चेहरे पर कोई गहरा घाव हो तो ग्रीवियस हर्ट में आता है। इसमें 325 धारा लगती है आईपीसी की। लेकिन चोट बहुत गहरी हो जिससे जीवन को खतरा उत्पन्न हो जाए तो वहां लिखा जाता है डेंजर। और आईपीसी की बड़ी धारा इसमें लगती है 307, जिसे कहते हैं attempt to murder. Murder case में भी आपकी जानकारी के लिए डेंजर ही लिखा जाता है।
कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोगों का ऐसा कहना है कि पुलिस MLC नहीं करवाती है और पुलिस जो है किसी का पक्ष लेती है। अगर ऐसा हो कि पुलिस आपकी MLC नहीं करवाए और किसी का झगड़ा आपसे हो गया हो, चोट आपको लगी हो और पुलिस दूसरी पार्टी की MLC करवाती है, आपका सहयोग नहीं करती है, तो आपको क्या करना चाहिए मैं आपको समझाऊं। ऐसी दशा में आपको मेडिको लीगल केस यानी कि MLC बनवानी चाहिए। ऐसे में केस रजिस्टर करवाने के लिए जब आप MLC बनवाते हैं तो आप सरकारी हॉस्पिटल में नहीं जाना चाहते हैं या फिर पुलिस आपका वहाँ MLC नहीं होने देती है तो आप प्राइवेट हॉस्पिटल में जा सकते हैं। प्राइवेट हॉस्पिटल में आपको बताना होगा कि आप MLC बनवाने आए हैं और केस के लिए आपको ये सर्टिफिकेट चाहिए, ये MLC चाहिए। तो जब आप MLC बनवाते हैं तो प्राइवेट हॉस्पिटल में भी उनके पास फॉर्मेट होता है, वो बना कर देते हैं। MLC बनवाने में कितना खर्च आता है तो ये डिपेंड करता है हॉस्पिटल टू हॉस्पिटल, लेकिन दो से पाँच हज़ार रुपये तक का खर्च MLC बनवाने में साधारणतः आता है शहरों में। आ, मैंने बताया हॉस्पिटल टू हॉस्पिटल डिपेंड करता है कि कितना खर्च आएगा। इतने रुपए वो इसीलिए चार्ज करते हैं क्योंकि उनको ये रिपोर्ट जो है पुलिस को पहुंचानी होती है और बाद में कभी कोर्ट ने बुलाया तो उनको कोर्ट में भी जाना होता है, इसीलिए वो इतना चार्ज कर लेते हैं। पुलिस जो है वो MLC नहीं ले रही, नहीं बनवा रही है या पुलिस आपका एफआईआर नहीं लिख रही है तो आप जानें MLC बनवाने के बाद आप सीआरपीसी की धारा 200 के तहत कंप्लेंट दर्ज करवा सकते हैं सीधे मजिस्ट्रेट के कोर्ट में, जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास के कोर्ट में, और आपका मामला सीआरपीसी की धारा एक सौ छप्पन तीन के तहत रजिस्टर हो सकता है। तो अच्छी MLC जब आपको बनाना है तो आप ध्यान रखें कि शारीरिक चोट का पूरा ब्यौरा आपको देना चाहिए। प्रश्न पूछते हैं कि अच्छी MLC कैसी बनवाई जाती है, MLC में कौन सी बातें होती हैं, तो डॉक्टर को नहीं पता होगा आपको चोट कहाँ लगी है, तो आपको सब सारी चोटों के बारे में डिटेल में बताना होगा कि कहाँ चोट लगा है, सबसे खतरनाक चोट कहाँ लगी है, कहीं कोई हड्डी तो नहीं टूटी है, सिर पर तो चोट नहीं लगी है, ये डिटेल में बताना होगा। ये जो चोट आए हैं इनके फोटोग्राफ भी ज़रूर खिंचवाए जाने चाहिए। साथ ही अगर आपके कपड़े फट गए हैं तो कपड़ों को भी पुलिस में दिया जाना चाहिए या फिर कोर्ट में पेश करना चाहिए। ये एक अच्छे सबूत माने जाते हैं, इनको रियल एविडेंस यानी कि वास्तविक साक्ष्य कहा जाता है। ये भी ध्यान में रखने की ज़रूरत है कि MLC कई पेजों में हो सकता है जिसकी ओरिजिनल कॉपी आपको नहीं दी जाती। ध्यान रखिए, इसकी ओरिजिनल कॉपी सिर्फ और सिर्फ पुलिस को ही दी जाती है। और आप अपनी MLC के बाद पुलिस को इत्तला करते हैं तो पुलिस ऑफिसर स्वयं आकर मेडिकल के पेपर कलेक्ट करता है हॉस्पिटल से। ये पेपर रिपीट कर दूं, आपको नहीं दिए जाते, आपको सिर्फ जांच के डिस्क्रिप्शन की कॉपी दी जाती है। तो MLC बड़ा महत्वपूर्ण है जब हम बात करते हैं किसी ऐसे अपराध के बारे में which is offence against body, शरीर के विरुद्ध अपराध है। शरीर के विरुद्ध अपराधों की पूरी जानकारी मिलेगी आपको आईपीसी के चैप्टर 16 में। जब हम इंडियन पीनल कोड के अध्याय 16 में जाते हैं तो हमको जानकारी मिलती है शरीर के विरुद्ध कौन-कौन से ऑफेंस हैं, ऑफेंस अगेंस्ट बॉडी।
और ऑफेंस अगेंस्ट बॉडी में MLC एक अच्छा ग्राउंड है, एक अच्छा सबूत है, केस को जीतने का एक मजबूत आधार है। तो अगर किसी को चोट लगी है, लड़ाई झगड़े का मामला है, तो एज सून एज पॉसिबल यथाशीघ्र MLC बनवाई जानी चाहिए, क्योंकि चोट के निशान और बाकी चीज़ें जो हैं वो समय के बीतने के साथ ठीक हो जाते हैं, दिखाई नहीं पड़ते, इनविजिबल हो जाते हैं। तो आज के इस लेक्चर में आपको समझ में आया होगा कि MLC क्या है, कैसे बनवाई जाती है, क्या इसका उपयोग है, ये सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। और इसके लिए अगर आप सीआरपीसी का कोई सेक्शन रेफर करना चाहें तो सेक्शन 53, 53A, 164A कुछ सेक्शंस हैं जिनको आप रेफर कर सकते हैं, जहां पर मैं मेडिकल जांच के बारे में बात है विक्टिम की और अक्यूज्ड की दोनों की ही। तो आज के लेक्चर में इतना ही। मैं इसको बहुत टेक्निकल नहीं बनाना चाहता, आसान शब्दों में आपको समझाना चाहता हूं, लेकिन जो लॉ के विद्यार्थी हैं वो ज़रूर सीआरपीसी के इन सेक्शंस को रेफर करें और सेक्शंस के साथ चीज़ों को समझें। आज के लेक्चर में इतना ही। जुड़े रहिए अपने फेवरेट प्लेटफॉर्म Vidhik Shiksha से, जानते रहिए देश दुनिया के कानून को सरल भाषा में। Have a nice time.